टेलीग्राम के जर्ये लिंक पेच कर लोगों के साथ करोड़ों रुपे की धोका धड़ी करने वाले गैंक के दो सदस्यों को साइबर क्राइम टीम और एसीपी हरी परवत की टीम ने गरफतार कर लिया है पुलिस उपायुक्त नगर सूरज राय ने बताय की 23 फरवरी 2024 को वादी ने सूचना दी की टेलीग्राम लिंक बेच कर स्टॉक का बहाना लगा कर कुछ लोगों ने उनके साथ एक करोड 99 लाख रुपे की ठगी की है इस सूचना पर ततकाल प्रभाव से साइबर क्राइम ठाने में अभियोग पंजिकरत किया गया और पुलिस उ सदस से भारत के बाहर के सर्वर पर एप पोस्ट करके मोल अकाउंट में लोगों के पैसे डलवाते थे देखिए दिनांग 23 परभी 2024 को थाना साइबर क्राइम पर एक साइबर फ्रॉड की शिकायत मिली जिसमें वादी द्वारा बताया गया कि उनको टेलिग्राम के जरीए एक लिंक के माध्यम से स्टॉक में इन्वेस्ट करने के जहासे से उनसे ही एक करोड 99 लाख रुपे का हो गया है और ततकाल थाना साइबर क्राइम ने इसमें अभियोग पंजिक्रित करते हुए ACP हरीपरवत के नेत्रिति में टीमें लगी और इस घटना का इस पुरे गैंग का सफ़र अनावरड किया गया है और इसमें जब इनका पूरा मोटस ओपरेंडी देखा गया तो यह कुछ ऐसे है कि इसमें भारत के बाहर के सर्वर्स पे एप होस्ट कराके उसको एप बनाके और उसके माध्यम से वो लिंक्स दिये जाते हैं अलग-अलग सोशल मीडिया पे और उन लिंक्स से पैसे ट्रांसपर करा देते हैं किसी तरह का लालक्स दे के और उन पैसों को लोगों के अकाउंट खुलवाता था दानों आरूपियों को फिलाल हिरासत में ले लिया गया है साथी साथ पुलिस ने विविशना के दारान पाया है कि 42 अकाउंट ऐसे हैं जिनमें 6 करोड से ज्यादा धनराश्य को फ्रीज किया गया है जब इन मियूल अकाउंट की जानकारी की गई तो ये कानपुर के दो लोग हमारे सामने आये जिसमें एक बैंक का करमचारी है वो इन वॉल्व है और एक व्यक्ति जो ये अकाउंट फिलवाता था वो है इन लोगों ने बाहर के लोगों से बातचीत करके ये काम करवाते थ कुल अभी तक 42 अकाउंट ऐसे हमारे सामने आये हैं जिसमें 6 करोड के आजपास की धंडाशी है उसको फ्रीज करा दिया गया है इनके पास से दो मोबाइल पोन बरामद है और इन दोनों व्यक्तियों की ग्रफतारी कर ली गई है जो गैंग में अन्य लोग है उनको भी चि आपको बताया मैं एक विंग कमांडर से बिलकुल क्योंकि जो धनराशी गई है उससे ज़्यादा धनराशी फ्रीज हुई है और उससे कहीं ज़्यादा धनराशी और इन खातों से निकल चुकी है तो यह अकेले विक्टिम नहीं है एक साइबर फ्रॉड का पुरा गैंग है इनके विक्टिम हर जगा पूरे देश में हर जगा हैं तो जो इनका अकाउंट से उनको अनलिस्स किया जा रहा है जो भी इनसे संबंदित लोग हैं उनको यदि कोई विक्टिम होगा तो ओनको इनको कॉंटेक्ट भी किया जाए lepk 25 करूर रुपय की रासी इन जो खाते है इनसे निकल चुकी है और भी बहुत सारे खाते हैं जो connected है आपस में सब के study की जारी है सर्व के background के आप कहां सो operate करते हैं इस पुर मोडिल को देखिए एक कोई definite place नहीं है ये हर ज़ज़ा जहां भी इनको current account खुलने में आसानी हो आप जानते हैं कि current account में transaction के limit बहुत जादा होती है और ये आम तोर पे bank के अंदर एक कोई किसी आदमी को खोजने की कोशिश करते हैं जो इनके ये सारे काम आसानी से करा है किसी ऐसे व्यक्ति को खोजने की कोशिश करते हैं जिसके सारे दस्तावेज तयार हो और वो बहुत कम धनरासी में अपने नाम का bank account देने को तयार हो जाए है पुलिस अधिकारियों का दावा है कि जल्द ही गैंग के अन्य सदस्टियों को भी गिरफतार कर लिया जाएगा डीजी मारजा नियूस के लिए प्रेशान कुल्शरेट की रिपोर्ट